नमस्कार, बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। बिहार के पूर्णिया जिला स्थित रुपौली प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत पंचायत विजय मनोहर स्थित मालपुर गांव के चमरूल मंडल क्रीड़ा मैदान में 10 दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा का शुभारंभ हुआ। 5 जनवरी 2014 से 14 जनवरी 2021 तक यह यज्ञ होगा।
श्रीमद् भागवत कथा शुभारंभ यज्ञ स्थल श्री चमरू मंडल क्रीड़ा मैदान से 500 महिलाएं एवं कुमारी कन्याओं ने मंत्रोच्चारण के साथ अपने सर पर कलश लेकर 6 से 7 किलोमीटर मोहनपुर बाजार होते हुए चमरू मंडल स्मृति द्वार आराजी खालसा कंकाला होते हुए कॉप घाट पहुंचकर जल भरा। जल भरकर कॉप बलिया मालपुर होते हुए चमरू मंडल क्रीड़ा मैदान यज्ञ स्थल तक अपने पांव पैदल पहुंचे। रुपौली विधानसभा क्षेत्र की पूर्व मंत्री सह वर्तमान विधायिका बीमा भारती ने फीता काटकर उद्घाटन किया। वहीं इस कलश यात्रा में डीजे और बैंड बाजे के साथ राधे कृष्ण की धुन पर सभी भक्तगण थिरकते नजर आए। कथावाचक उत्तर प्रदेश से पहुंचे बाबा योगी मुनि महाराज श्रीमद् भागवत कथा सुनाकर राधे कृष्ण की लीलाओं को इस क्षेत्र में सुना रहे और श्रद्धालु भी काफी संख्या में पहुंचकर राधे कृष्ण की लीलाओं को सुन रहे हैं। श्रीमद् भागवत कथा को सफल बनाने के लिए सभी क्षेत्रीय ग्रामीण एवं संपूर्ण मालपुर ग्रामवासी तन मन धन से समर्पित है। बीसीएन न्यूज के लिए बिहार पूर्णिया से अजित कुमार की रिपोर्ट।
मध्य प्रदेश में राजस्थान से कौवे में बर्ड फ्लू फैलने के बाद जारी अलर्ट एवं बर्ड फ्लू की दहशत के बीच आज दतिया के नई हाउसिंग बोर्ड कर्णकुंज कॉलोनी में एक कौवे की मौत हो गई।
कौवे मृत अवस्था में कॉलोनी में एक मकान के बाहर पड़े के नीचे मरा पड़ा देख तो कुछ लोगों ने प्रशासन एवं वेटनरी विभाग को सूचना दी। सूचना पर दोपहर वेटनरी विभाग के डॉक्टर बी के श्रीवास्तव एवं डॉक्टर रमा गर्ग ने तत्काल रैपिड एक्शन टीम गठित की एवं तीन सदस्यों को पीपी किट पहनाकर पूरी टीम घटनास्थल नई हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी पहुंची। वेटनरी विभाग की टीम ने कॉलोनी में मृत कौवे के शव को सावधानी पूर्वक अपने कब्जे में लिया। मौके पर पहुंची टीम ने कॉलोनी में वेटनरी विभाग टीम में आए डॉक्टर बी के श्रीवास्तव ने बताया कि इस कौवे के शव को भोपाल हाई सिक्योरिटी लैब में जांच के लिए भेजा जाएगा। जांच के बाद ही पता चलेगा कौवे की मौत कैसे हुई। आपको बता दें कि पूरे मध्य प्रदेश में 170 कौवे की मौत बर्ड फ्लू से हो चुकी है एवं नौ जिलों में अलर्ट जारी किया गया है। आज ही मुख्यमंत्री ने आपात बैठक ली है एवं कलेक्टर्स को बर्ड फ्लू से संबंधित निर्देश दिए हैं। बीसीएन न्यूज के लिए दतिया मध्य प्रदेश से लोकेश मिश्रा की रिपोर्ट।
देवेंद्र नगर थाना क्षेत्र अंतर्गत नेशनल हाईवे 29 मैन तिराहा अस्पताल परिसर के अंदर बना पुलिस सहायता केंद्र अब शोपीस मात्र बनकर रह गया है, जहां पहले वहां पर अतिरिक्त बल के तौर पर एक प्रधान आरक्षक सहित दो पुलिस कर्मियों को पुलिस अधीक्षक पन्ना द्वारा तैनात किया गया था, लेकिन पिछले दो महीनों से सहायता केंद्र बिना पुलिस के सहारे लावारिस हो गया है।
गौरतलब है कि देवेंद्र नगर के सभी पत्रकारों ने एवं व्यापार मंडल के लोगों ने पन्ना जिले के संवेदनशील पुलिस अधीक्षक मयंक अवस्थी व तत्कालीन कलेक्टर कर्मवीर शर्मा से व विधायक शिवदयाल बागरी से मेन चौराहा में पुलिस सहायता केंद्र की मांग की गई थी, जिस पर सभी ने व पुलिस अधीक्षक ने तत्परता से सहायता केंद्र खोले जाने के आदेश दिए और लाइन से सहायता केंद्र के लिए अतिरिक्त बल की तैनाती भी की गई। किंतु कई महीनों से सहायता केंद्र में किसी भी जवान की तैनाती नहीं है, जबकि मेन चौराहे देवेंद्र नगर में दिन रात भीड़ भाड़ रहती है और वाहन के भारी आवागमन के कारण दुर्घटनाओं की संभावना रहती है, क्योंकि रोड में ही अधिकांश दुकानें देवेंद्र नगर में लगी हुई है। अतः पुलिस अधीक्षक पन्ना से पुलिस सहायता केंद्र में बल तैनात करने की मांग नगरवासियों द्वारा की जा रही है। पुलिस अधीक्षक पन्ना व कलेक्टर पन्ना की ओर ध्यान आकृष्ट कराया गया है। बीसीएन न्यूज के लिए जनपद पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।
देवेंद्र नगर स्थित शासकीय महाविद्यालय के कैंपस के बाहर कॉलेज में पढ़ने वाले सैकड़ों छात्रों ने प्रभारी प्राचार्य अमिताभ पांडे के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे लगाए।
आपको बता दें कि देवेंद्र नगर महाविद्यालय में प्रभारी पद पर काम कर रहे प्रोफेसर अमिताभ पांडे पर पूर्व में कई संगीन आरोप है, जिस पर विभागीय जांच चल रही है। वहीं बीते दिनों कॉलेज के छात्र छात्राओं ने प्रभारी के खिलाफ अभद्रता और अमर्यादित व्यवहार को लेकर स्थानीय विधायक से लेकर मुख्यमंत्री तक अपनी शिकायत भेजी थी, जिसको लेकर बौखलाए प्रभारी प्राचार्य ने शिकायतकर्ता छात्रों एवं उनका साथ देने वाले प्रोफेसर को नोटिस देकर धमकाने का प्रयास किया गया। वहीं छात्रों की बात को खबरों में प्रसारित करने वाले मीडिया कर्मियों के खिलाफ नोटिस भेजकर उनकी आवाज को दबाने की भी नाकाम कोशिश की गई। कल छात्रों द्वारा की गई शिकायतों को संज्ञान में लेकर सहायक संचालक सागर द्वारा एक जांच दल गठित कर जांच हेतु देवेंद्र नगर कॉलेज भेज दिया गया, जिसमें मुख्य जांच अधिकारी छतरपुर कॉलेज के प्राचार्य डीपी शुक्ला थे, जिसकी जानकारी लगते ही छात्रों का जमावड़ा कॉलेज कैंपस के बाहर लग गया और वह जांच अधिकारियों के सामने अपनी बात रखने के लिए कैंपस के बाहर ही जमीन पर बैठ गए। जब जांच अधिकारी जांच पूरी करके कॉलेज कैंपस के बाहर आए तो उनके द्वारा प्रभारी प्राचार्य ऑफिसर अमिताभ पांडे की कार्यशैली और उनकी धमकी को लेकर शिकायत पत्र दिया गया, जिसे जांचकर्ता अधिकारियों ने उच्च अधिकारियों को प्रोत्साहित करने की बात कहते हुए ले लिया। मामले ने नाटकीय मोड़ तब ले लिया जब शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बात कहने के लिए जुटे छात्रों की आवाज दबाने के लिए प्रोफेसर अमिताभ द्वारा पुलिस स्टाफ को बुला लिया गया। मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की गंभीरता देखते हुए छात्रों को शांतिपूर्ण ढंग से अपनी बात रखने के लिए निर्देशित किया। वहीं मौके पर पहुंची भारतीय जनता पार्टी नेता अमिताभ बागरी ने बताया कि पहले भी प्रोफेसर अमिताभ के खिलाफ शिकायत उन तक पहुंच चुकी है। निश्चित तौर पर वह छात्रों के उज्जवल भविष्य को देखते हुए प्रभारी प्राचार्य पर कार्रवाई हेतु उच्च अधिकारियों की बात की जाएगी। बीसीएन न्यूज के लिए जनपद पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।
बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए बीसीएन न्यूज। नमस्कार।